जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कम्सोर पढ़ जाएं तो आवाज भुलंद करनी पड़ती है पोल किलब आजाद हैं तेरे दियू स्क्लिक पर मेरे साथ पोल किलब आजाद है तेरे पोल सबह अब तक तेरी है जो शहीद हुए हैं उनकी जरायात करो कुर्बानी शहीदों की चिताओं पर लगेंगे बरसों बरस मेले वतन पर मिटने वालों का बस यही एक निशा होगा शहीदों को लेकर देश के सैनिकों को लेकर हमारे जजबात हमारी भावनाएं कितनी खोकली है ना क्योंकि जब किसी टेलिविजन पर हो रही डेबेट में पाकिस्तान को गाली देने की बात हो या पर देश के उधारवादी समाज को गाली देने की बात हो तब तो हम जोरों से तालिया बजाते हैं जब अपने सैनिकों की सही माइने में चिन्ता करने की बात होती है उनके हितों का ख्याल रखने की बात होती है तो हम सब खामोश हो जाते हैं हम सब आप मैं देश का मीडिया नौकर शाह देश की सरकार सब और आज एक बार फिर ज्यादा दूर नहीं जाओंगा पिछले एक महीने की घटना मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ और हर घटना के पीछे हमारा जो खोकलापन है उसे एक्सपोस करने वाला हूँ सबसे पहले असाम से उड़ा और अरुनाचल की पहाड़ियों में जाकर बिखार गया AN-32 विमाग जिसमें भारत के 13 IAF के कर्मचारी मारे गए इंडिनेफोस के मुलाजम मारे गए मैं सोच रहा हूँ कि जो राहत दल उन्हें बचाने के लिए गया था जब उन्होंने उन पर कच्छों को देखा होगा या उन लाशों को देखा होगा तो उनके दिल पर क्या गुजरी होगी उनके परेवारों की दिलों पर क्या गुजर रही होगी लगतार मेरा दिमाग उस बात की ओर है आज उन तस्वीरों के बाद पहली बार मैं उन तमाम लोगों की तस्वीरें आपके सामने पेश कर रहा हूं और जानते हैं आप इन तस्वीरों को देखने के बाद मेरे जहन में एक ख्याल आता है कि इन में से कुछ कितने जवान हैं, कितने युवा हैं, मगर आज हमारे बीच नहीं है, इनके नाम कुछ इस तरह से हैं आप जानते हैं में से एक शक्स मारा गया है, राजेश कुमार इसका भाई है संतोष जो एक चाय की दुकान लगाता है, एक हफ़ते तक जब इनका मलबा नहीं मिला था, एन 32 का, ये लगातार इंडियन एफोस से अपील कर रहा था, मगर इंडियन एफोस के एक भी अधिकारी ने इनसे संपर्क स्थापित नहीं किया परिवार कितने मुश्किल के दौर से गुजर रहा था, कितनी अनिशित्ता थी, और इस पूरे एक हफ़ते किसी ने इनकी सुध नहीं ली इंडियन एफोस मान लिया किसी काम्यव्यस था, मीडिया ने इनकी सुध नहीं ली, आपने और हमने इनकी सुध नहीं ली कितना खोकलापन है ना, और इस पूरे एक हफ़ते, मैं चुनौती देता हूँ, किसी भी न्यूस चैनल ने इस पर सरकार पर दबाव नहीं बनाया, सवाल खड़े नहीं किये और आज भी, आज भी जब इनकी लाशे मिल चुकी हैं, इनके पार्थिव शरीर मिल चुके हैं, कोई भी सवाल नहीं उठा रहा है, आज बोल के लवाजाद है तेरे में, मैं आपके सामने कुछ तत्थे रखने वाला हूँ, जो चौकाने वाले हैं, मेरे दोस्त और रक्षा मामलों की जानकार शिव अरूर लिखते हैं, मुद्दा नमबर एक, अगर एरबस C295 जिसकी त मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो एरबस C295 है, जिसकी तस्वीर आपने अभी अभी देखी, ये ऐसे ही दुरगम रास्तों, ऐसे ही दुरगम पहाड़ीों के लिए होता है, मगर इसको प्रोक्यॉर नहीं किया गया, अब आप कहेंगे कि जो सरकार और उसका सारा काम सैन के लिए तो बेताहाशा दर्द है ना, फिर वो कैसे भूल गई, इसी से जुड़ा है मुद्दा नंबर दो, क्या आप जानते हैं कि एरबस C295 का जो प्रोक्यॉर्मेंट है, उसे हासिल करने की जो फाइल है, उस पर सरकार और नौकर शाह काफी अरसे से बैठे हुए हैं, उस पर उन्होंने कोई काम नहीं किया, जी हाँ, ये वो सरकार है, ये वो मंत्राले है, जिसका कर्तव है, अपने सैनिकों का खयाल रखना, मगर इसको लेकर कोई सुध नहीं ली गई, मुद्दा नमबर तीन, माना, एन थर्टी टू विमान, दुरगटना गरस्त, एन थर्टी टू विमान, एक कारगर विमान है, उसे कोई डिनाई नहीं कर सकता, मगर अब आपके सामने हकीकत है, उस पर आपको गौर करना पड़ेगा, अक्सर जब ऐसे खराब मौसम में एन थर्टी टू विमान पस जाता है, तो यहां से निकलना, खासकर ऐसी घाटियों से निकलना, उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, नामुम्किन हो जाता है, यह तमाम चीज़ें रक्षा मंत्राले के अधिकारियों को मालूम है, एन थर्टी टू विमान के दुरगटना ग्रस्थ होने की, और किस तरह से हमारे तेरह जवान, इंडियन एफोस के हमारे तेरह वीर शहीद हो गए? है कोई जवाब देगी? मगर अगर आपको लग रहा है किस तरह की उदासी इनता सिर्फ एन थर्टी टू विमान के दुरग उनके नाम जानना चाहेंगे आप पहला नाम A.S.I. रमेश कुमार जज्जर हर्याना से A.S.I. निरोज शर्मा नलबाडी असाम से कॉंस्टिबल सतेंद्र कुमार, महिश कुमार कुश्वाह, मुझफर नगर और घाजिपूर उत्तर प्रदेश से कॉंस्टिबल संदीप यादव, देवास महध्य प्रदेश से जी हाँ, ये वो पाँच C.R.P.F. के जवान हैं जो शहीद हुए हैं मगर क्या आप जानते हैं कि ये हुआ क्यों? शहादत की इस घटना को किस तरह से अंजाम दिया गया? हिंदू की इस पड़ताल से ये बात सामने उभर कर आई है कि इस घटना को अंजाम दिया एक आतंकवादी में एक पाकिस्तानी फिदाईन ने जो वहाँ पर एक तरह से खुद की जान देने भी आया था, फिदाईन था मगर ये पाकिस्तानी आतंकवादी पिछले काफी अरसे से मुआइना कर रहा था, रेकी कर रहा था क्योंकि जब उसने हमला किया था, इन CRPF के जवानों पर उस वक्त उनकी ड्यूटी बदल रही थी अंग्रेजी में एक शब्द होता है सिटिंग डक्स वो ऐसी स्थिति में नहीं थे कि वो जवाब दे सकें उनके इसी कमजोर लम्हे का फाइदा इस पाकिस्तानी राक्षस ने उठाया और उसने गोलियों से उन्हें भून डाला और उसके बाद ताबढ़ तोड हमला किया ये था मुद्दा नमबर एक मुद्दा नमबर दो क्या आप जानते हैं कि C.R.P.F. लगातार जम्हो कश्मीर पूलीस से कह रहा था कि हमें सामान लॉइ इन ओर्डर की स्थिति में जो कानून विवस्था को बहाल करने के हालात में हमें तैनात ना किया जाए हमें पुलीस स्टेशन्स में तैनात किया जाए वकॉल C.R.P.F. आप हमारा इस्तमाल असमानने हालात में करें जिसके लिए C.R.P.F. को घाटी में तैनात किया गया है मगर ऐसा नहीं हुआ जिसके चलते हमारे ये पाँच जवान शहीद हो गए अब बताईए मुझे मुख्यधारा की मीडिया ने क्या इस मुद्दे को लेकर डिबेट किया डिबेट किस बात को लेकर हो रहा था दोस्तों क्योंकि इन मुद्दों से उन्हें T.R.P. मिलती है इस मुद्दे से उन्हें रेटिंग्स मिलती है टिबेट इस बात पर हो रहा था कि फिर से दो पाकिस्तान को मूँ तोड जवाब बिल्कुल देना चाहिए मूँ तोड जवाब उस बात से किसी को इंकार नहीं है मगर आप बुनियादी मुद्दों तक नहीं पहुँचना चाहते हैं आप जैजेकार कर रहे हैं सरकार की कि सरकार मूँ तोड जवाब देगी पाकिस्तान की ऐसी तैसी कर दी जाएगी मगर आप उस मुद्दे पर के इंद्रित नहीं होंगे उस मुद्दे पर आप ध्यान नहीं देंगे कि बार बार हमारे सैनिक शहीद क्यों हो रहे हैं यही पुलवामा की वक्त हुआ था और उस वक्त न्यूस चक्र में उस वक्त न्यूस क्लिक में हम अपनी जिम्मेदारी समझते हुए आपके सामने वो तमाम मुद्दे लाते रहे कि आखिर इंटेलिजन्स फेलियर पर ध्यान क्यों नहीं दिया गया आखिर वो आतंकवादी 300 से साड़े 300 किलोग्राम आर डिएक्स लेकर क्यों पहुँ पहुंच गया हमारे 40 जवानों के पास आखिर वो 40 जवान जो हैं सामाने बसों में क्यों जा रहे थे बखतर बंद गाड़ियों में क्यों नहीं जा रहे थे ये तमाम मुद्दे मैंने आपके सामने उठाए थे ना उस वक्त मेरी इन बातों को सुनने के लिए बहुत ज्यादा आपमें दल्चस्पी नहीं थी मगर इतिहास बार बार खुद को दोरा रहा है और दक्षणी आनंतनाग में ये जो दुरुग हटना हुई है ये जो हादसा हुआ है जिसमें हमारे पांच जवान शहीद हो गए जवाब दही किसकी है जिम्मेदारी किसकी है बताइए और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि सैनिकों को लेकर जो हमारी उदासीनता है उसकी एक और मिसाल सामने उभर कर आई है इस वक आपके स्क्रीन पर हैं मौमद सनाउल्ला ये असाम बॉर्डर पर एसाइ के तोर पर तैनाथ थे मगर इससे पहले इनकी एक और जिम्मेदारी थी ये करगिल युद्ध में लड़े थे जब ये रिटाइर हुए थे तब ये सूवेदार थे इंडियन आर्मी में मगर जानते हैं इनके साथ क्या हुआ इन्हें पुलीस उठाकर ले गई उन्हें विदेशी बताया अवैद प्रवासी बताया और इन्हें जेल में डाल दिया डिटेंशन सेंटर में डाल दिया अब इनका परिवार गोहार्टी हाई कोट में गया है ये आदमी गिड़गडाता रहा कि मैं देश का सेनिक हूँ मैंने करगल यो दुमे लड़ाई लड़ी है मगर इसके आंसों की इसकी गुहार की किसी को परवाह नहीं थी और आप खुद बताईए क्या आप में मुहमद सना उल्ला की आवाज किसी न्यूस चैनल पर सुनी है कितने लोग उन्हें सुनी हैं अखबार किये क्या पहले पन्ने पर इस खबर को जगा दी गई क्यों नहीं दी गई और क्या आप जानते हैं कि इसे डिटेंशन सेंटर में क्यों डाला गया जो वज़ा में आपको बताऊंगा वो हैरत में डाल देने वाली है क्योंकि ट्राइबिनल जो है जिसके चलते हैं उन्हें डिटेंशन सेंटर में डाला गया या जेल में एक तरह से डाला गया उसका ये कहना था कि मुहम्मद सानाउल्ला ने 1986 में मतदान के लिए खुद को रेजिस्टर नहीं कराया जब वो 20 साल का हो गया था क्योंकि आप जानते हैं कि इस देश में जब आप 18 साल के हो जाएं तो आप मतदान कर सकते हैं तो ट्राइवनिल का ये कहना है कि इन्होंने जब ये 20 साल के हो गये थे तो उन्होंने मतदान के लिए खुद को रेजिस्टर नहीं कराया इसलिए ये विदेशी हैं मगर ये समझदार लेओंगे भूल गए कि मार्श 1989 में 1989 में 61 संविधान संशोधन के जरिये मतदान की उम्र 21 साल से 18 साल की गई अब आप बताईए जब आप 1989 के बाद वोट देने के काबिल हो पाए 18 साल की उम्र में वोट देने के इलिजिबल हो पाए तो 1986 में या आदमी किस तरह से खुद को रेजिस्टर करा सकता था क्योंकि उस वक्त वोटिंग के लिए इलिजिबल नहीं था तो एक तरह से ट्राइबिनल की बेवकूफी ना समझी यहां पर सामने उभर कराई मगर दूसी तरह से समाच की उदासीन था कि किस तरह से हम अपने सैनिक को भूल गए वो सैनिक जो आप के लिए करगिल में लड़ा था उससे हम भूल गए अब बताईए मुझे क्या सैनिको को लेकर हमारे शहीदों को लेकर हमारी जो भावना है वो वाकई जायज है वाकई उसमें किसी तरह की कोई सत्ता है मैं दोस्तों अक्सर सोचता हूँ कुछ दुनों पहले बढगाम में भारत का MI-17 हेलिकॉप्टर उससे हमारे ही एक मिसाइल ने मार गिराया था ये था बाला कोट पुलवामा के दौरान जो माहौल चल रहा था गलती से हमने अपने ही हेलिकॉप्टर को मार गिराया इस वक्त दो लोगों पर कोट मार्शिल हो रहा है आप ये तस्वीर देखिए यहां आरती सिंग, स्कौर्ण लीटा आरती सिंग, इनके पती सिधार्थ वशिष्ट इस घटना में मारे गए थे आरती सिंग के आखों में आसू नहीं है मैं अकसर सोचता हूँ कि आरती सिंग के आखों में आसू क्यों नहीं थे ठीक है, उन्होंने अदब में साहस के एक तस्वीर पेश की, बगर उससे भी बड़ी बात आरती के आखों में अगर आसू भी होते, वो गिडगडा कर अगर रो भी रही होती तो हमारे दिल तो शायद सिर्फ टीवी के लिए पसीचते हैं, हम सही माइने में उनका दर्थ होड़ना समझते क्योंकि इस घटना में भी कई बातें उभर कर आएं, पहली बात इस घटना में जो गलती हुई उसको लेकर किसी टीवी पर डिबेट नहीं हुआ चुनाती दे रहा हुँ मैं आपको, माई 17 को हमारे ही मिसाइल ने कैसे मारा, क्या किसी चैनल ने इसको लेकर कठिन सवाल किये सरकार से और दूसरी बात, अजय शुकला की इस रुपोर्ट में ये प्रमानित हुआ था कि किस तरह से सरकार ने दबाव बनाया जाँच एजिंसियों पर कि आप ये जो तत्थ हैं, इसे आप चुनावों के बात सामने लाएं यानि कि अगर चुनावों से पहले ये बात उभर कर आ जाती कि हमारे ही मिसाइल ने हमारी हेलिकॉप्टर को मार गिराया, तो जाहर सी बात है, सरकार को इसका नुकसान हो सकता था, तो उन्होंने दबाव बनाया और ये रिपोर्ट सार्वजी ने खुई चुनावों के बा खोकला है, नहायती खोकला, हम सब एक आडंबर होडे हुए हैं, क्या आप इस बात को नजर अंदास कर सकते हैं, खैर, मगर बोल केला बाजाद हैं तेरे में, अपने दायतों को समझते हुए, अपनी जिम्मधारी को समझते हुए, हम ये असहज करने वाले मुद्दे आप तक लगातार लाते रहेंगे, क्योंकि देश के प्रती अपनी जिम्मधारी को हम समझते हैं, हमारा ये भी बानना है, कि हमारी इन बातों को सुनकर अगर सरकार इस पर काम करती हैं, तो इससे देश का ही भला होता है, इसलिए तो कहते हैं न, निंदक नीरे राती हैं, लिहा किलाबाजा मेरी इस आलोशना को मेरे इस मश्वरे पर काम कीजिए, इस से हालात बहतर ही होंगे, आप सबसे मेरी अपील कि इस कार करम को जादा से जादा लोगों को तक पहुंच आएं, लाइक और शेर करें, और न्यूस क्लिक के हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें, अभिसार शर्मा को दीजे जाज़त, भोल, किलाबाजाद है तेरे